हेलो दोस्तों, जय हिंद, स्वागत है मेरे channel defence and sports army में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे SSC GD constable के फ़िज़िकल के बारे में और आप लोग के फ़िज़िकल के टाइम में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाना है, रेसिडेंट, सेंट्रल ओबीसी और CRUCIAL DATE क्या होता है। तो दोस्तों, सबसे ज़्यादा जो कमेंट आ रहे थे वो मुझे सेंट्रल ओबीसी को लेकर के आ रहा था और CRUCIAL DATE के अंडर में जो आपके डॉक्यूमेंट्स बनने हैं उसके बारे में मैं आपको मैं बताऊँगा। और फिज़िकल वेरिफिकेशन क्या होता है, फिज़िकल वेरिफिकेशन काफ़ी बच्चे इस चीज़ को लेकर के डाउट में है कि फिज़िकल वेरिफिकेशन का मतलब क्या है। तो मैं आपको पूरी चीज़ें समझाऊंगा वीडियो में, आप वीडियो पूरा देखना, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर लेना एक बार। और अभी मैं आपको दोस्तों डॉक्यूमेंट्स के सारे फॉर्मेट वगैरह भी दिखाऊंगा ताकि आप लोगों को पता चल जाए। ये वीडियो दोस्तों उन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो फर्स्ट टाइम फिजिकल देने जा रहे हैं SSC GD का, ठीक है। अदरवाइज़ अगर आपने इससे पहले भी फिजिकल दिया हुआ है तब तो आपको पता ही होगा, लेकिन मैं आपको बता दूँ, आपको यहाँ पे मैं टोटली पूरी चीज़ें मैं बताऊँगा वीडियो में, तो वीडियो ज़रा ध्यान से देखना। सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूँ SSC GD constable में फिजिकल के टाइम में आपके क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं ये बता देता हूँ। तो फिजिकल के टाइम में सिर्फ और सिर्फ आपके दो डॉक्यूमेंट्स दोस्तों लगने वाले हैं। एक दोस्तों आप लोग का आइडेंटिफिकेशन कार्ड, ठीक है, मतलब Aadhaar card, PAN card, voter ID या ड्राइविंग लाइसेंस, इन चारों चीज़ों में से आपके पास कोई भी एक चीज़ आपके पास होनी चाहिए जिसमें आपके फादर का नाम, आपका नाम और आपका जो एड्रेस है वो सही होना चाहिए। ओके, इसमें किसी प्रकार का स्पेलिंग मिस्टेक ना हो, ये चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। सेकंड चॉइस में मैं बता दूँ, सेकंड चीज़ में आपके दस फोटोग्राफ्स होने चाहिए जो कि विद इन थ्री मंथ्स में आप लोग के खिंचे हो। याद रखिए दोस्तों, फोटोग्राफ्स आपके वही होने चाहिए जो आप लोगों ने अपने फॉर्म में भरते वक्त लगाया था, क्योंकि दोस्तों काफ़ी काफ़ी जगह देखा गया है कि फोटोग्राफ मैच नहीं हो पाता है, तो उन बच्चों को बहुत ही प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है सेंटर पे। तो फिजिकल के टाइम जब भी आप जाएँ तो आप इन चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखें। अब मैं आपको डॉक्यूमेंट्स के ऊपर लेके चलता हूँ कि जब आप लोग अपना मेडिकल देने जाएंगे तो आप लोगों को क्या-क्या वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स आपको शो करना होता है। सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूं, आप लोग का नेटिविटी, परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट, जिसे हम डोमिसाइल भी बोलते हैं। काफ़ी बच्चे क्या सोचते हैं कि रेसिडेंट सर्टिफिकेट कुछ और होता है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट कुछ और होता है। ऐसा नहीं होता दोस्तों, दोनों एक ही चीज़ें होती है, दोनों को ही हम आवासीय प्रमाण पत्र बोलते हैं। जहाँ पर भी आप रहने वाले हैं वहाँ का आवासीय प्रमाण पत्र आपका बना होना चाहिए। और दोस्तों मैं बता दूँ, इसकी कोई भी एक, अ, मतलब वैलिडिटी नहीं होती है दोस्तों, ठीक है। आवासीय प्रमाण पत्र आपका दोस्तों मतलब एक साल पुराना अगर होगा तो बहुत अच्छा है, और अगर आपका इस साल का भी है तो चल जाएगा। अब बात आती है दोस्तों CRUCIAL DATE को लेकर के, तो SSC GD के दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मैं बता दूं पैराग्राफ, अ, फोर्टीन और सिक्सटीन के बीच में CRUCIAL DATE के, के बारे में जिक्र किया गया है। तो ये CRUCIAL DATE का मतलब दोस्तों क्या होता है, तो CRUCIAL DATE का दोस्तों मतलब होता है जब आपने फॉर्म फिलअप किया हुआ था उस टाइम से पहले पहले आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो बने होने चाहिए, ठीक है। अब क्या होता है दोस्तों, काफ़ी बच्चे क्या करते हैं कि फॉर्म भरने के बाद भी डॉक्यूमेंट्स बनवाते हैं। काफ़ी बच्चे क्या होते हैं कि जिनका रिजल्ट होता है उसके बाद भी डॉक्यूमेंट्स बनवाते हैं। तो दोस्तों इसमें दो कंडीशन होती है। इसमें पहली बात तो अगर आपने CRUCIAL DATE के डॉक्यूमेंट्स नहीं बनवाए हैं तो आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है।
और अगर आपके CRUCIAL DATE से पहले के डॉक्यूमेंट्स है, मतलब आपने फॉर्म भरने से पहले के भी डॉक्यूमेंट्स है, या अगर आपके डॉक्यूमेंट्स एक साल पुराने भी हैं तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। तो दोनों कंडीशन में दोस्तों आपको कोई प्रॉब्लम होने नहीं वाली है, ठीक है। अब मैं बता दूँ CRUCIAL DATE को लेकर के आपको इतना घबराना नहीं है, वो सिर्फ बात है जो बताई गई है। अगर आप उस हिसाब से चलते हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ ऐसी आपको कोई प्रॉब्लम फेस करने के लिए नहीं होगा, ठीक है। अब मैं बताता हूँ दोस्तों आपका ओबीसी को लेकर के, तो ओबीसी सर्टिफिकेट्स को लेकर के एक चीज़ मैं आप लोग का डाउट मैं क्लियर कर दूँ। काफ़ी बच्चे क्या करते हैं, स्टेट लेवल का ओबीसी सर्टिफिकेट लेके चले जाते हैं। तो भाइयों आपको ओबीसी में स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट आपका वैलिड नहीं होगा। क्यों वैलिड नहीं होगा? क्योंकि SSC GD एक सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी है, ठीक है। और सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब में दोस्तों आप लोग को सेंट्रल लेवल का ही सर्टिफिकेट वैलिड होगा वहाँ पे। और अगर आप ओबीसी में आते हैं तो आपके पास सेंट्रल गवर्नमेंट के ओबीसी आपका होना चाहिए। अब सेंट्रल गवर्नमेंट का ओबीसी का फॉर्मेट आप लोग स्क्रीन पे देख ही रहे हो, ऐसा होता है। किन्हीं किन्हीं स्टेट्स में थोड़ा फॉर्मेट में चेंज हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि जैसे मैंने फॉर्मेट आपको दिखाया है ये वैसा ही वहाँ पे फॉर्मेट होगा, ऐसा नहीं होता। तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखो। और ओबीसी की कोई वैलिडिटी नहीं होती दोस्तों, ठीक है। ओबीसी आप लोगों का अगर दो साल भी पुराना है तो भी वहाँ पे आप लोग का चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओबीसी में लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान से देखनी है, आपका नाम, आपके फादर का नाम और आपकी मदर का नाम सही होना चाहिए ओबीसी सर्टिफिकेट्स में, जैसे आपके मैट्रिकुलेशंस और आपके आधार कार्ड में है। अगर आपका ऐसा है तो आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। और अगर आप दोस्तों NCC की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन की NCC की बुक खरीद सकते हैं। बुक में मिलने वाला है दोस्तों आप लोग को ये 550 महत्वपूर्ण प्रश्न, और जो बुक है दोस्तों वो आपकी NCC and UGC pattern पर आधारित है। साथ ही साथ बुक में आपको मिलने वाला है दोस्तों, बुक के साथ ही मिलने वाला है ऑब्जेक्टिव समान अध्ययन में, जिसमें 5000 प्लस प्रश्न हैं। और बुक के इंटरफेस की मैं बात करूं दोस्तों तो आप लोग देख सकते हो कि बुक जो है दोस्तों वो अपडेटेड वर्जन में है और बुक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अगर आप NCC ए या बी सी सर्टिफिकेट की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग की जो बुक है वो एक नंबर होने वाली है। तो आप लोग जल्द से जल्द जाकर के वो बुक का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप लोग वहाँ से जाकर के बुक को परचेज़ कर सकते हो। जय हिंद। और दोस्तों हाँ, वीडियो में दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो आप लोग के जो फिजिकल होने वाले हैं वो आप लोग के जून वाले मंथ में आप लोग का फिजिकल करवा लिया जाएगा, तो आप लोग अपनी फिजिकल की तैयारी भी शुरू कर दें। और फिजिकल वेरिफिकेशन को लेकर के मैं एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि काफ़ी बच्चे सोचते हैं कि दोस्तों फिजिकल वेरिफिकेशन का मतलब क्या होता है। तो फिजिकल वेरिफिकेशन में दोस्तों आप लोग को मैं बता दूं कि जैसे पिछले साल जो बच्चे भर्ती हुए थे और सेलेक्ट होकर सेंटर पे चले गए, लेकिन किन्हीं कारण दोस्तों उनका ओबीसी और उनका रेजिडेंस सर्टिफिकेट वेरीफाई नहीं हो पाया। तो दोस्तों फिजिकल वेरिफिकेशन आपके डिपार्टमेंट से भेजा जाता है, आ, वहाँ से एक लेटर डिस्पैच किया जाता है आपके गांव पे जहाँ पे आप रहने वाले हो वहाँ पे, और वहाँ से छानबीन की जाती है कि आप यहाँ के रहने वाले हो या नहीं हो, और अगर आपका DOCUMENT वेरीफाई नहीं हुआ है तो किस कारण नहीं हुआ है। तो फिजिकल वेरिफिकेशन का इतना कोई लफड़ा नहीं है, उसके बारे में मैंने आपको बता रखा है, इतना कोई टेंशन नहीं करना। फिजिकल आपको अच्छे से करना है, तैयारी करनी है, और आगे की जो भी जानकारी वो मैं आपको दे दूँगा। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट वगैरह आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो।
और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट करना। जय हिंद।